Hello friends and welcome to PCMPedia और अभी तक आपने co-factors और minor निकालना और उससे पीछे का सब कुछ सीख लिया होगा और इस वीडियो में हम adjoint and inverse के ओपर बात करेंगे adjoint and inverse of a matrix अब adjoint और inverse दोनों को एक साथ पढ़ रहे हैं इसका मतलब इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ relation तो जरूर होगा inverse तो आपने निकालना सीखा हुआ है जो की a is equal to i a वाले method से matrix chapter में निकाला करते थे inverse मतलब invertible ये adjoint एक नई चीज़ आइड होगी है अब adjoint क्या होती है adjoint basically कुछ नहीं है एक let's say कि एक square matrix है मेरे पास a जिसके के अंदर जो elements है वो a i j है और order n cross n है इसके सारे elements का cofactors निकाल लिए और उनको नाम दे दीज़े a i j order same है और इसका transpose कर दीज़े सारे cofactors निकाल के transpose अगर आप कर देंगे तो हमारे पास adjointment of a आ जाएगा बहुत simple चीज़ आई है कोई confusion वाल जी चीज़ नहीं है तो अगर let's say कि मेरे पास कोई भी matrix है let's say कि मेरे पास एक matrix है एक 2x2 की matrix ही ले ले दाऊ a11, a12, a21 and a22 यह मैंने एक matrix suppose करी 2x2 order की यह wild line हो गई अब यह wild line अब पहले cofactors देखते हैं देखिए अगर मैं इसके cofactors निकालों सारे के सारे cofactors of a cofactors of a अगर मैं निकालता तो क्या आते हैं a11, a12, a21 and a22 2x2 यही तो आते हैं मतलब निकालने के लिए तो पहले इसको hide इसको hide फिर यह होता लेकिन नाम हमने यह दे दिये अब अगर मैंने इसको transpose कर दिया तो मेरे पास adjointment of a जो आया इस वारी matrix का basically transpose होगा इसका मतलब यह चीज़ है 2x2 square है तो order same ही रहेगा हमेशा तो यह जो चीज़ है यह मेरे पास adjointment of a है इसका transpose करने के बाद co factors निकालने के बाद transpose करना है बहुत बार बच्चे transpose नहीं करते हैं और फिर पूरा question गलत हो जाता है आगे से so place mind it अब हमारे पास एक example है 23 जिसमें कि हमें adjointment of a find out करना है जिसमें कि हमें जो matrix दीवी है वो 2,3,1,4 यह defined है अब यह कैसे निकलेगा इसका नाम a11 है यह a12 है यह a21 है और यह a22 है ठीक है तो यह तो small a11 small वाले हैं ना हमको capital में चीए तो मतलब पहले मेरे को इसके क्या निकालने पड़ेंगे co-factors निकालने पड़ेंगे तो अगर मैं a11 निकालने की बात करूँ तो यह वाला और यह वाला hide होगा क्या बचेगा खाली 4 with plus sign क्योंकि 1 plus 1 क्या होता है 2 यह पिछला चेप्टर में भी बता रखा है बट इस तिल आप ऐसे देख सकते है अगर मैं a12 निकालने कुशिश करता तो यह वाला निकालने इसके corresponding निकालने यह हाइड यह हाइड यह हाइड 1 बचा 1 बट इस माइनस साइन क्यासा आया क्योंकि माइनस उन की पावर 1 plus 2 होता तो माइनस उनका क्यू बचाता एड 1 तो माइनस 1 आ जाता यह जिस्ट इसका explanation इसकी जोत नहीं है similarly a21 यह इसके corresponding यह हाइड यह हाइड 3 आया माइनस में क्योंकि odd है और a22 even है 4 इसके corresponding 2 तो मेरे पास चारों cofactors आ गए हैं तो आप इनको किस तरह के से लिख सकते हैं adjointment of a is equal to 4 minus 1 minus 3 2 but with transpose sign तो अब जब तक इसका transpose नहीं कर दूंगा तो अब तक adjointment नहीं आएगा तो this is the adjointment of that example right अब देखे इसकी shortcut trick क्या है क्योंकि 2 by 2 matrix है तो छोटी चीज है तो shortcut भी उष्ण कुछ तो हो गई अब 2 3 1 4 है अगर मैं इसका direct adjointment निकालने की सोचता तो क्यासे आता adjointment of a अगर मैं direct मेरे पास जो matrix है वो 2 3 1 4 यह है अगर मैं इसका direct adjointment निकालने की कोशिच करता यह वाली जो diagonal है इसको सिर्फ और सिर्फ आप change कर दीजिए simple says interchanging और यह वाला जो diagonal है इसमें sign change कर दीजिए यह 3 रहन दीजिए यह 1 रहन दीजिए but with minus minus sign अगर यह minus हो तो plus हो जाता फिर यह same answer है तो यह adjointment direct निकालने का तरीका है but only applicable for 2 by 2 matrix यह बहुत simple चीज है और बहुत ही काम की भी है अब यह inverse निकालना नहीं बताया है यह सिर्फ adjointment निकालना है बहुत बार बच्चे adjointment में और inverse में confused हो जाते हैं जब matrices वाले chapter में जाते हैं वापस से वह गया दें कि 2 by 2 matrix उनके पास है उनका inverse निकालना है तो वह direct यह चीज करते हैं उनने लगता है कि inverse आगया नहीं यह adjointment of A आया है अभी inverse निकालना आप सीखेंगे तब पता चलेगा कि basically 2 by 2 matrix का अगर 2-3 second में ही inverse निकालना है अब एक बड़ी simple सी theorem है जिसमें कहा गया है कि A को अगर हम adjointment of A से अगर multiply कर दें या फिर इसी का उल्टा adjointment of A को अगर A से multiply कर दें तो debt A into I debt A क्या है एक line का simple one word answer I क्या है identity matrix तो debt A और identity matrix के बराबर आ जाता है अब identity matrix क्या है उसमें तो diagonal one one होते हैं बागी सब zero और debt A क्या है वो तो simple एक number आएगा सिर्फ तो मतलब जो diagonal आएगा होगी इन numerical value होगी इन दोनों को multiply करके ऐसी कुछ चीज आते होगी जिसमें की सारे के सारे elements diagonal को छोड़के 0 होते होगे तो बेसिकली ये proof में आ जाता है तो आपको सिर्फ अपने दिमाग में रखना है ये proof के लिए आ जाता है कोई भी आपको एक example दे देंगे वो आपको इस तरह के से proof करना होगा आप example number 24 भी देख सकते हैं अब हमारे पास एक दो छोटी छोटी definitions हैं जिसमें की कहा गया है कि अगर debt A0 के बराबर हो जाए अब debt निकालना तो बहुत इसी है वह तो determinant chapter में हम निकाली रहे तो अगर debt A0 के बराबर आ जाएगा तो इसको कहेंगे singular matrix और अगर debt A0 के बराबर नहीं आया तो इसको कहेंगे non-singular matrix ये बहुत इसी चीज है इसमें तो कोई problem नहीं है आप debt निकाली है एक number में आ जाता है कि एक matrix एक determinant आपको दे दिया जाएगा और उसमें से आपको determinant की value निकाल नहीं अपने आप होगी बस ये बोल दिया जाएगा क्या ही singular matrix है या फिन नहीं है बहुत बार बच्चों ने वाइड ही पहली बार सुना होता है एक्जाम में जाकि फिर पता ही नहीं चलता ही क्या करना है basically question तो एक ही number का है question तो बहुत जादा easy है बट जब आपने void ही नहीं सुना होगा तो फिर तो problem हो जाएगी अब एक theorem है जो की a inverse को निकालने काम आता है one upon debt a adjointment of a ये लीजए ये एक direct formula है इसमें ये तो आपने निकालना सीख लिया है ये आपको आता ही था इन दोनों चीज़ों को इस तरह के से multiply करें तो a inverse हा जाएगा अब ये a inverse तो सिर तभी possible है ना अब ये debt a 0 के बराबर ना हो it means ये क्या होना चीए non singular matrix पे ही applicable है सिर्फ अगर कोई matrix singular है तो उसका inverse possible नहीं होता ये भी paper में आया है कि यह बताईए क्या इसका inverse possible है या फिर नहीं है फिर आप इस तरीके से check करते है तो question किसी भी तरीके से आ सकता है एक number में तो ये inverse निकालने का तरीका है बहुत बार बच्चे matrix के chapter में जाते है two by two matrix में सिर्फ adjointment एक second में तो निकाल लेते हैं इस वाले तरीके से interchanging और change the sign वाल तरीके से बट ये debt in नहीं निकालते है और इस वाई से question गलत हो जाता है तो ध्यान से अगर आप shortcut भी लगाएं तो वो भी ध्यान से उसके बाद हमारे पास example number 25 है जिसमें कि हमें एक matrix दी हुई है A और एक matrix दी हुई है B और हमें जो verify करना है कि A B का inverse B inverse A inverse के बराबर है देखिए यह तो आपने पढ़ा होगा A B inverse B inverse A inverse के बराबर ऐसा तो लिखा जा सकता है अब A और B को पहले multiply करें फिर उसका inverse निकालें B का अलग से inverse निकालें इतना सारा काम तो करना है बड़ेगा तो सबसे पहले आप क्या करेंगे A को और B को multiply करेंगे AB inverse is equal to 1 upon AB debt and adjointment of AB मतलब जो इन दोनों से multiply करेंगे जो भी 2 by 2 की matrix आई होगी इसके cofactors निकालेंगे transpose करेंगे ताकि आपके पास adjointment of AB आ जाए यहां भी लिख भी लीजिए adjointment of AB find out करना है और AB भी आपने निकाली यह इतनी साही चीज़े निकाल लिए तो आपके पास AB inverse आ जाएगा फिर B inverse और A inverse वो तो निकालना easy है B inverse भी आप इसी तरीके से निकाले A inverse भी इसी तरीके से निकाले और आपका proof हो जाएगा कोशन थोड़ा सा लेंदी भरी लग रहा हो अभी आपके 2 x 2 matrix है ना सौटकर ट्रिक्स लगाई है जल्दी काम हो जाएगा मैं कोशन अभी नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि यह एक्जाम्पल है और यह कोशन एक्सराइस में भी है तो मैं एक्सराइस वाला कोशन करूंगा तो इसलिए यह वाला कोशन अभी नहीं करवा रहा हूँ आप के समझने के लिए इतना काफी है वैसे फिर उसके बाद जो हमारे पास एक्जाम्पल है एक्जाम्पल नमबर 26 जिसमें कि हमको एक matrix दी हुई है 2,3,1,2 और हमें satisfy करना है इस equation को अब इसमें तो कुछ नहीं है A को दो बार multiply करो मतलब A into A A square होता है 2,3,1,2 2,3,1,2 इन्हें multiply करके लिखो कुछ 2 by 2 की matrix आईगी वो यहाँ पर रखो minus 4 को इससे multiply करो और जो आई है वो क्या है 1,0,0,1 वो यहाँ पर रखो automatically 0 के बराबर आजाएगा बहुत easy question है यह and using this equation find A inverse अब यह है जो कि important है using this equation find A inverse अब इसकी help से inverse कैसे निकलेगा आप A inverse अलग से नहीं निकाल सकते हैं वरना गलत हो जाएगा अब देखिए हमारे पास equation है A square minus 4 A plus I is equal to O 0 भी कह सकते है अब मेरे को देखिए निकालना क्या है A inverse तो मुझे यहाँ से power कम करते करते इसे minus 1 पर पहुंचाना है अभी तो 2 पर आई है तो मैं इसको इस तरह किसे लिख सकता हूँ और let's say कि इसको इतर भीज दिया यह तो O minus I तो minus I हो जाएगा क्योंकि वो 0 है आप हर जगे A inverse की multiplication कर दीचे है 4 A A inverse is equal to minus I A inverse इसको post multiplication भी कहते है क्योंकि यह हम इस right hand side में कर रहे है अगर पहले करते हैं तो pre हो जाता अभी कर रहे हैं तो post है अब इतने पार्ट को देखिए इतने पार्ट को देखिए और इतने पार्ट को देखिए इनसे क्या मेट रहे हैं A A into A inverse I Sorry minus 4 I which is equivalent to minus A inverse यहीं बनेगा A into A inverse तो I होता है A into A inverse I होता है I into A inverse A inverse ही होगा क्योंकि identity को multiple I करके तो बहुत फरक पड़ता नहीं है तो हमारे पास अब इस क्याल कैसे करेंगे A inverse मेरे पास I चुका है अब ज्यादा power को छेड़ने की जोटनी है तो A inverse is equal to 4I minus A क्योंकि यह भी क्या है A कहला देता है तो इस तरीके से आपके पास A inverse आएगा जो कि आपके पास जादा एक मिन्ट में आ जाएगा उस वाले method से भी ज्यादा easy है यह वाला method क्योंकि आपने A B निकाला वाए I B आपके पास है सिर्फ A inverse आजाएगा इस तरीके से तो next video में हम इसके corresponding exercise 4.5 है वो करेंगे so thank you very much